चले स्टार्ट करते हैं, यहां पर आपका दिया गया है प्रस्न पहला, कि आमलक का तदभो सब्द बताईए, आमलक का तदभो, तो आमलक का तदभो क्या होता है, चले जवाब दीजे, आमलक का तदभो, और आमलक का तदभो होता है, very good, option D हो जाएगा, आउला होता है, ठीक बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, तिनका का तसम होता है तरण, ठीके, तरण होता है, option आपका A हो जाएगा, ठीके, अच्छा, तिक्त का होता है तीता, ठीके, तिक्त का होता है, तीता होता है, तामर का होता है, ठीके, और त्वरित का होता है तुरंत, ठीके, इस प्रकार स इनके आपके हो जाएंगे ते आपके तदवाव परिवर्तन, ठीक है next question, तकदीर सब्द है, तकदीर सब्द क्या है तो याद रेखें, तकदीर, यह आपके अरभी भासा से आया है, ठीक है तो तस्थम सब्द यहाँपर नहीं है कौन सा, option right आपका हो जाएगा, यहाँपर PD, C number आपका हो जाएगा PD, PD तस्थम सब्द नहीं है, यह तदबोव है, ठीके, इसका तस्थम क्या होता है? इसका तस्थम बनता है PD का, पी ठीका बनता है, ठीके, next question, जिन सब्दों का रूप सदय समान रहता है उन्हें क्या कहते हैं तो याद रखे इन्हों हम लोग क्या बोलते हैं जिन सब्दों का रूप सदय समान रहता है इन्हें अब्वय बोलते हैं ठीके option आपका A हो जाएगा, अब्वे कहते हैं, ठीके, चलिये, next question कि धीरे चलो में अब्वे का कौनसा प्रकार है, धीरे चलो में आपका जो प्रकार है, अब्वे का किस प्रकार का है, धीरे चलो, तो यहाँ पर देखो, किरिया है और विसेशन, option right आपका यहाँ पर हो जाएगा किरिया विसेशन अब्वे ठीक है option आपका A हो जाएगा किरिया विसेशन अब्वे हो जाएगा निश्को चने किस वाक्य में परिमाण वाच्चक किरिया विसेशन है 57 नमबर तो इस बार बारिस में बहुत ओले पड़े इस बार बारिस में बहुत ओले पड़े यहाँ पर किरिया और परिमाण वाच्चक किरिया विसेशन है ठीक है तो इस प्रकार से 57 को अप्शन राइट आपका जवाब हो जेगा ठीक है चलिए यहाँ पर नेस कोशन है कि निमली खित में से कौन सा सब्द कालवाचक किरिया विसेशन है कालवाचक किरिया विसेशन कालवाचक किरिया विसेशन यहाँ पर देख सकते हैं जो समय सम्मंदी विजयस्त प्रकट कर रहा हो, वह यह आपका होगा, जो क्या अपसन आपका दिख रहा है आज, ठीक है सी नमबर, आज सब्द जो है, यह आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक समय सम्मंदी है, अथती काल वाच क्रिया विशेशन, very good, next question, नेमन में से किस वाच में क्रिया विशेशन का आसुद प्रियोग हुआ है, क्रिया विशेशन का आसुद प्रियोग हुआ है, देखते हैं किस पर, तो यहाँ पर क्रिया विशेशन, धूप में चला नहीं जाता, धूप में, देखिए अपसन आपका हो जाएगा, आपका यहाँ पर धूप में चला नहीं जाता यहां पर आपका क्रियाविस्थेशन का आसुद रूप है ठीकि वही पर आपका यह बिलकुछ शाहिए तुम यही ठैरो सारे कलाकार उपर है यहां पड़ी नमर गलत हो जाएगा इस कोशन है निम्न मैंसे किस वाकी में क्रिया विशेसरन का प्रियोग नहीं हुआ है देखते हैं सही जवाब क्या हो जाएगा आपका तु लगता है तुम मुझसे मिलना नहीं चाहते उच्छाए थोड़ा भी कुछ कहा की काम बिगड़्गा मोहन से खा याने जाता यहां पर आपका जवाब हो जाएगा C number ठीके? नेश कोशन है वा गलती होने से यहां पर देखती है क्या भरा जाएगा क्रिया बेसेशन सब्दा आएगा लेकिन किस प्रकार का? तो यहां पर देखे वा गलती होने से बहुत डर्ती है ये बहुत सब्द आपका हो जाएगा, ठीके, अगला कोश्चन आपका दिया है, देव अरपड, देव अरपड का संदिवी छेद क्या होगा, देव अरपड, बास सेटमबर, देव अरपड, अर्थात, देवी धन अरपड हो जाएगा, ठीके, देव अरपड, अर्थात, भी धन आचपृण आपन आपं आपका B हो जाएगा. Next question की सब्द में उप्सरु का प्रियोग हुआ है की सब्द में उप्सरु का प्रियोग हुआ है देख लीजे उप्सर्ग और उप्सब्द आपका जो मिल गया है आपका A नमबर हो जाएगा उपसरग ठीक है मिलकुछ सही है A नमबर अगला है अनिच्छा में प्रियुक्त उपसरग बताईए अनिच्छा में प्रियुक्त उपसरग अनिच्छा और अनिच्छा में आपका निकलेगा अन धन ठीक है अन निकलेगा जोकि आप अप्सन अपका C हो जएगा इंद्रीजीत अर्थात ठीक है और इसके तरिक देखा है इंद्रीजीत क्या होता है इंद्रीजीत मतलब होता है इंद्र को जीतने वाला ठीक है और नेस कोशन है जिसका अनभौ किया गया हो उसको बोलते हैं अनभौत क्या बोलते हैं अनभौत ब पताईएए वानिर्वाचन्य सब्द का सही अथ है चलिए बबताईए इसका जबाभब क्या हुजएगा अ निर्वाचनी और यहां पर आपका सही जबाभ option right आपका हो जहेगा 67 का जबाभ हो जबाभ यहां पर the number टीके इन अभर डी number आपका हो जाएगा जो वाड़ी हो जाएगा अर्बिभासा निम्लिकित में से कौन सा उपसर्ग रहित सब्द है उपसर्ग रहित हा था तो उपसर्ग नहीं होना चीए 69 का जवाब तो यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा 69 का आप्शन राइट आपका जवाब बिल्कुल सही है आप्शन डी हो जाएगा सुरेश ठीक है सुरेश निस कोचन महिमा सब्द में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है महिमा सब्द में किस प्रत्य का प्रियोगवा है तो यहाँ पर आपका जो बनेगा महाधन इमा अथात मूल्ट सब्द आपका यहाँ पर मूल्ट सब्द मा हो जगा और इमा यहाँ पर प्रत्य हो जगा और प्रत्य पुझा इस प्रकार से अपसन आपका D हो जाएगा अगला है आड़े हाथों लेना मोहरे कार्थ क्या होगा तो आड़े हाथों लेना मोहरे कार्थ हो जाए खरी खोटी सुनाना ठीक है खरी खोटी सुनाना अपसन आपका D हो जाएगा खरी खोटी सुनाना सूरज को दीपक दिखाना अर्थ सूरज को दीपक दिखाना अर्थात तो याद रखे सूरज को दीपक दिखाना मतलब होता है किसी ब्यक्ति की तुरंत प्रसंसा करना किसी ब्यक्ति की तुरंत प्रसंसा करना option आपका भी सही हो जाएगा पंचानन में कौन सा समास है पंचानन पांच है आनन जिनके हतात यहाँ पर आपका यह बहुगरी समास है ठेके तो 73 का option right आपका जवाब हो जाएगा कौन सा यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा बहुगरी समास हो जाएगा ठीके नीचे दिये गए सब्द समू के लिए सही युद्ध की इच्छा रखने वाला क्या बोलते हैं युद्स बोलते हैं ठीके सी नमबर युद्स अगला दिसाएं ही जिनके वस्त रहें दिसाएं ही जिनके वस्त रहें और दिसाय हैं जिनके वस्त नहीं उनको हम लोग बोलते हैं दिगंबर याद रहे कि क्या बोलते हैं दिगंबर बोलते हैं आप सुन आपका डी हो जाएगा इस कोशन है नीचे दिये गए सब्द समू के लिए सही सब्द काई चैन कीजिए वह कभी जो तच्छन कविता करे यह अगला है उच संखल का विलोम सब्द क्या होगा उच संखल का विलोम सब्द क्या बनेगा आपका तो यहां पर आपका विलोम सब्द आपका बनेगा आपका विनम्ड ठीके विनम्ड ओप्सन डेटप का डी हो जेगा अगला है वह कथा जो जन साधानन में प्रिचलित हो के लिए एक सब्द होता ही है वह कथा जो जन साधानन में प्रिचलित हो तो इसे हम लोग क्या बोलत तो यहां पर आपका होजएगा प्रतीधन आए और यहां पर आपका होजएगा और यहां पर आपका होजएगा question कि सचीदानद का संदिविचीद बताइए सचीदानन्द, बिल्कुल सबी question पढ़े वे आपको दिख रहे होंगे, ठीके, तो सचीदानन्द बता इएगा, सत्धन चित धन आनन्द, सत्ध धन चित धन आनन्द, ठीके, कौन सावाला, तो देखिए यहाँ पर आपको जवाब सत धन चित धन आनंद यहाँ पर जवाब आपका इसा ही हो जाएगा ठीके अगला कोश्चन है यह मूह और मसूर की दाल का अर्थ यह मूह और मसूर की दाल का अर्थ क्या होता है 83 का जवाब यह मूह और मसूर की दाल काहवत का अर्थ होता है अपनी योगिता से अधिक पाने के उमीद, ठीके अपनी योगिता से अधिक पाने के उमीद, आपसन अपका D हो जाएगा, अगला है चित पर चड़ना का अर्थ, चित पर चड़ना, और चित पर चड़ना का अर्थ होता है सदा इस्मरण रहना, सदा इसमरण रहना option D हो जाएगा निम्लिकित लोकोगती का आर्थ बताएए बताना है असरफियां लूटें कोईलों पर मुहर क्या आर्थ हो जाएगा इसका तो यहाँ पर हो जाएगा मुल्लेवान वर्ष्ट के पेच्छा तुछ वर्ष्ट का ध्यान समझ वागिया option C हो जाएगा हसुवे के ब्याह में खुर्पे का गीत कहावत क अर्थ बताएए तो हसुवे के ब्याह में खुर्पे का गीत होता है असंगत बाते करना ठीकि असंगत बाते करना option आपका C हो जाएगा अगला है अतित्तम के संद्विच्छेत का विकल्प चुनिए अतित्तम का संद्विच्छेत अतित्तम का संद्विच्छेत हो जाएगा अतिधन उत्यम बिल्कुल सही है option B हो जाएगा अतिधन उत्यम अतिधन उत्यम हो जाएगा गर्व सूननी सब्द में समास 88 जवाब गर्व सूननी सब्द में समास क्या हो जाएगा तो गर्व सूननी सब्द में जो समास होगा याद रखेगा यहाँ पर बनेगा गर्व से सूनने अर्थात कारक चिन जवाब का लोप हुआ है, करनर तक पुरूस हो जाएगा, ठीके, option B हो जाएगा, अगला है, द्रस्ट राश्टीता का आधार है, यहाँ पर आपका जवाब भरा जाएगा क्या, धर्म निर्पेच, क्या भरा जाएगा, धर्म निर्पेच भरा जाएगा, B जवर्तनी है, और सुद्वर्तनी आपकी कौंसी हो जाएगे यहाँ पर, तो देखिए, यहाँ पर आपका दिया है, सुद्वर्तनी कौंसी है नब्बे में, या मेनी नब्बे हैं, अकांचा, यहाँ ज़िएगा, ठीके, धर्म न, है ना छोटा हूँ होता है बान में ठीक है और कह सकते हैं जो वरच है वरच में इस परकार लगा होता है और अयतिहासिक में एक मात्रा होती है इसलिए आपके तीन गलत थे सही आपका डिया है नेस कोशन निमनिकित में से कौन सा सब्द यामनी का परहवाची नहीं है नहीं आधी रात का समय क्या कहलाता है आधी रात का समय और आधी रात का जो समय होता है उसे हम लोग निशीद कहते हैं याद रखे निशीद ऑप्शन डी होजएगा निशीद कहलाता है ठीक है निश्कोशन है कि कर्षण यहाँ पर देखना है विप्रीत आपको बताना है ठीक है विकर्षन आपका बनेगा ठीक है और कनिष्ट का विलोम वरिष्ट सिक्त का विलोम रिक्त और अपकर्ष का विलोम आकर्षक्त नेस्ट कोशन कि सुसुप्त का विलोम सुसुप्त का विलोम जागरत होता है ठीक है जागरत होता है यादर के जागरत ठीक है और स्ट्रेस्ट क अधम म्रत का विलोम जीवित और कृतग्न का विलोम कृतग्य होता है नेस कोशन दिया है विहित विहित और विहित का क्या हो जाएगा विहित का विलोम होता है निसेध ठीके निसेध होता है सी नमबरा को जाएगा निसेध हो जाएगा ठीके और सुगम का विलोम दुरगम अ पीर घायू तियाहा पर आपका रा उड़ा हुआ है और रा उड़ा है किसमें ये नमबर आपका हो जाएगा सही नौका सब्दे का परया बताइए नौका सब्दे का परया और नौका का परया क्या होता है नौका का परया हो जाएगा आपका तरी ठीके अपसंसी हो जाएगा तरी हो जाएगा इसके और गोते हैं जैसे तर्णी ठीके तर्णी होता है डोंगी होता है ना होता है जल्यान होता है नया होता है ठीके अगला है तीनों कालों को जानने वाले को क्या कहते हैं तीनों कालों को जानने वाला और तीनों कालों को जानता है उनको हम लोग बोलते है तिकालग तिकालग तो यहाँ पर आपका जवाब यह हो जागा तिकालग और तीनों कालों को देखने वाला होता है तो उसको लिए हम बोलते हैं त्रिकाल दर्सी त्रिकाल दर्सी जो तीनों कालों को देखता है त्रिकाल दर्सी जो तीनों कालों को देखता है त्रिकाल दर्स क्या होगा संस्कृत का विशेशन संस्कृत का विशेशन संस्कृतिक हो जाएगा ठीक है संस्कृतिक बिन अमबर आपका हो जाएगा अगला है सब्त धन रिसी इससे बनी संधी बताईए सब्त धन रिसी और सब्त धन रिसी जो बनती है यह आपकी बनेगी आपकी गुड संध ठीके क्या बनेगी गुड संधी बनेगी डिन अमर आपका इसमें हो जाएगा गुड संधी ठीके इस प्रकास से आपने आपर टेस्ट को सौल किया है और आप लोग देखते हैं कि लगबग हिंदी एक समानी होती है ज्यादा कोई टप नहीं है ठीके तो भाई थोड़ा- पक्की मिलेगी सरकारीब स्कूल में ठीके